हिमाचल संगर्ष स्मिती के बैनर तले अन्य किसान संगटनों के साथ मिलकर किसानों द्वारा ठ्योग कुमार सेन रोहडू, रामपोर निर्मंड आधिस्थानों पर प्रदर्शन किया तथा SDM के माधियन से परदेश के मुखे मंत्री को 15 मांगों को लेकर एक गया पन दिया किसान संगर्ष मिती के बैनर तले अन्य किसान संगटनों के साथ मिलकर किसानों द्वारा ठ्योग कुमार सेन रोहडू, रामपोर निर्मंड कसुम्टी आधिस्थानों पर प्रदर्शन किया गया तथा SDM के माधियन से परदेश के मुखे मंत्री को 15 मांगों को लेकर गया पन दिया इसमें बिधायक राकेश सिंगा, स्मिती के सचिप, संजे चोहान, स्मिती सदस्य लाइकराम, ओस्टा, सुनिल चोहान, अचे दुलिटा, राकेश, दिनेश, पिनोत शर्मा, हिमाचल किसान, सभा के रजिंदर चोहान, सत्यबान पुंडीर, देपकी नन, सुरिंदर वर्मा जे सिंग, जे स्टा, पूर्ण, आधी के साथ सेंक्रो प्रभावित किसानों बो बागवानों ने भाग लिया, इन मांगों में मुखेते किसानों बो बागवानों के विभिन मंडियों में, आर्टियों बो कारवारियों के द्वारा जो बकाय राशी का भुकतान करना है सरक उसे तुरंत करवाय तथा दोशी आर्थियों के विरुद कानूनी कारवाई की जाए। उसके कारवार के एक शमता के अनुसार उसको नक्त में बैंक गरेंटी रखनी अवर्शिक है। प्रभावित किसानों को उसकी उचित भरपाई के लिए सरकार विविन बिभागों जिसमें राजिस्व, क्रिसी, उद्यान, बैंक, बीमा, कमपनी व अन्य संबंदित बिभागों के टीम तुरंत गठित कर इसका बाजार की दरों पर मुल्यांकन कर उनको इसका उचित का प्रीमियम दिया है, उन्हें बीमा कमपनी द्वारा तुरंत मुआपसा दिया जाए, यदि बीमा कमपनी इस पर स्मय रहते कारवाई नहीं करती है, तो सरकार इसके बिरूत कड़ी कारवाई करे, इसके साथ ही प्रदेश सरकार, केंदर सरकार पर सभी देशों से सेब अन संगर समिती आने वाले दिनों में इन मांगों को लागू करवाने के लिए शीगर ही किसानों का एक जन प्रतिनीदी मंडिल के साथ मुखे मंत्री को मिलेगा तता सरकार द्वारा की गई कारवाई पर विचाल भी मर्श करेगी यदि सरकार इन मांगों को समय रहते नहीं मानती है तो किसानों वो भागवानों को आंदोलन के लिवश होना पड़ेगा प्रिश की सरकार जो है इस पर जो है सिचारू रूप से कारे करे और जो दोście अर्टी है उनके खिलाव जो है यह और हमारी मांग पत्र के अंदर ये भी कारूबातर में मंधिये चाह समय मतमें चाहिए है कि किसान का मल मंध度 के अंध मिक्ता उसी दिन इनका stuffs-だूब जहुए जो भी कारोबारी है चाहे वो आठी है चाहे खरीदार है उसको जो है उसके कारोबार करने के लिए जो है सिक्योरिटी के रूप में जो है बैंक करणटी कैश के रूप में जो है देडी है और हमारी मांगे कि 50 राके करीब जो है ये बैंक करणटी जो है रखी जाए इसके तुफान आंदर और पोला वरिष्टी से जो भारी नुकसान जो है फसलों को हुगा है फलो और सब्जियों के तो किसान संगर स्मिती जो है मांग कर रही है कि आप प्रदेश की सरकार जो है उचित मौवजा जो है इनको दे और जिन्होंने फसल विमा योजना के तहट जो है वो अपने आपको रिस्टर कराया है उनके जो है विमा कंपनी तुरंत जो है मौवजा जो है उनको दे और इसके अलावा जो है अन्य मांगे भी इसके अंदर है जैसे मंडियों का सुधार है और इसके साथ साथ जो गैर कानूनी कार्ट जो है विभिन मंडियों के अंदर की काट की जा रही है। जो है तुरंत बंद की जाए और इसके साथ जो है भिफिनमंडियों के अंदर चाहिए वो जो है प्रती किलो के 혔ाप से जो है विखना चाहिए यह जो कानूनी प्रावधान एपीमसी एक्ट के अंदर है प्रदेश की सरकार इनको लागू करे और ये मौवजा जो है तुरंत दे ये मानने मुख्यमंतरी को हमने प्रेशी दिया